अलीगड के थाना इगलास शित्र के गाउं लुखदिया निवासी एक महिला पिछले दस दिनों से बीमार चल रही थी जसके बाद परिवार वालों ने एक माउलवी के पास महिला को उपचार कराने के लिए ले गए जहां माउलवी ने महिला पर भूत प्रेत का असर बताते हुए उसे एक बंद कमरे में ले गया और उस महिला के साथ बुरी नियत से छेड़ चाड़ करने लगा महिला की ओर से जब इसका बिरोत किया गया तो मौलवी ने अपने सहीयोगियों के साथ मिलकर महिला को बुरी तरह से मारपीट के बाद गंभी रूप से घायल कर दिया जिस से महिला बेहोस हो गई लेकिन जब महिला को होस आई तो महिला ने इस वारदाद की घटना परिवार वालों को बताई जिसके बाद परिवार वालों ने मौलवी के खिलाफ इगलास थाने में तहरीर दे कर चार लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया जिसके बाद पुलिस ने आरोपी मौलवी आस मुहम्मत को छेडशाड और मारपीट के आरोप में हिरासत में लेकर अग्रिम कारवाई के लिए जेल वेज दिया इस पूरी घटना के बारे में इगलास थाना छितर के छितर अदिकारी ने क्या कोछ जानकारी साजा की आईए आपको सुनाते हैं अब आने वाले दिनों में देखना एदिल्चस्प होगा कि मौलाना के खिलाब पुलिस प्रसासन किस तरह की कारवाई को अंजाम देता है न्यूस डेक्स समाचार प्लस